प्रेम आपके साथ ये सब करता है, तो आपका बहुत बढ़िया लवफेर चल रहा है, उसका आनन्द लीजिए. आप सोच सकते हैं कि मैं हीरो हूँ, मगर वो लड़की, उसकी अपनी राय है. आपकी ना कैसी हो सकती है, कोई फर्क नहीं पड़ता. खुशी भरा चहरा हमेशा एक सुन्दर चहरा होता है. सद्गुरु जी, मेरे कॉलेज में आप बहुत आम हैं, और मेरे और मेरे दोस्तों के बीच भी है सच है, तो मैं एक लड़की से प्यार करता हूँ. और होता ये है, कि मेरे अंदर उससे बात करने का साहस नहीं है. और यहां एक आत्म संदेह की तरह है. मुझे लगता है कि मैं उसके लायक नहीं हूँ. तो इस बारे में क्या करना चाहिए? आप एक लड़की से प्यार करते हैं या एक लड़की के प्यार में डूब गया हूँ. ओ. ऐसा हुआ. शराबी बनने से पहले वो शिलॉंग युनिवस्टी में था. शंकरन पिले. और वो पिएजडी कर रहा था. और एक दिन वो अपने मेंटर प्रोफेसर के पास गया और बोला, सर, मुझे एक बहुत जरूरी चीज में आपकी मदद चाहिए. तो प्रोफेसर ने कहा, हाँ, मैं इसलिए तो यहाँ हूँ, बताओ. फिर उसने कॉलेज की सुन्दर लड़की का नाम लेकर कहा, सर, मैं पूरी तरह से उसके प्यार में डूब गया हूँ. मुझे इसमें आपकी मदद चाहिए. तुम्हारा क्या मतलब है कि तुम्हें मेरी मदद चाहिए? मैं उस तरह की चीजों में तुम्हारी मदद के लिए नहीं हूँ. मैं एकेडेमिक मामलों के लिए हूँ. वो बोला, नहीं सर, असल में मैं 50% सफल हो गया हूँ. आपको बस बाकी 50% के लिए मेरी मदद करनी है. उन्होंने पूछा, वैसे 50% सफलता क्या है? वो बोला, मैं पूरी तरह से उसके प्रेम में हूँ और वो नहीं जानती. बाकी 50% में आपको मेरी मदद करनी है. तो बस प्रेम का आनन्द लीजिए. क्यूंकि अब वो पूरी तरह से आपके नियंत्रण में है. अगर आप उसे भी पिक्चर में ले आएंगे, तो वो इसे अपने हाथ में ले लेगी. और मैं नहीं कह रहा हूँ कि आपको किसी के प्यार में नहीं पढ़ना चाहिए, मगर जीने की जल्दी में ना रहें. अपने जीवन के इस चरण में देखिए कि खुद को कैसे एक सार्थक जीवन में विक्सित करें. फिर चीजें एक निश्चे तरह से आपके पास आएंगे. अगर आप जीवन में हडबड़ी करेंगे. फिर विकास के दूसरे पहलू में भी रुकावट आएगी. क्यूंकि आप भावनात्मक रूप से उलज गए. अब तुरंथ लड़की कहे कि मैं कल सुभे तुम्हारे साथ आ जाओंगी. फिर तुरंथ आपको कोई नौकरी ढूननी होगी. आपने अपनी एंजिनेरिंग पूरी नहीं की, आप और रिक्षा चलाने लगेंगे. अरे ये सारी चीजे होंगी. प्रेम आपके साथ ये सब करता है. तो आपका बहुत बढ़िया लवफेर चल रहा है, उसका आनन लीजे, उसे मत बताईए. सद्गुरु मेरे ख्याल से वे अपने आत्मसंदे के बारे में भी जानना चाते थे, हलांकि संदर्व ये था, वे मुख्य रूप से आत्मसंदे के बारे में पूछ रहे हैं. देखिए ये आत्मसंदे नहीं है, संदे उसके बारे में है. उसका जवाब क्या होगा? ये संदे है. कही ना कहीं, जब आपकी बात आती है. ये प्रश्ण की, मैं किसी चीज़ के लाइक हूँ, किसी चीज़ के लाइक नहीं हूँ. आपको ये चिंता नहीं करनी चाहिए. आपको हर दिन बस ये देखना चाहिए, कि आप उससे बहतर इंसान कैसे बन सकते हैं, जैसे आप अभी हैं. और फिर दुनिया जिस तरह से प्रतिक्रिया करती है, आपको बताती है कि आप अच्छे हैं या नहीं. आपको ये नहीं सोचना है. देखिए, इसलिए साल के अंथ में एक्जामिनेशन होती है. क्यों? क्योंकि आप सोच सकते हैं कि आप एक महान इंजिनेर हैं, मगर इंतेहान के नतीजे आपको बताते हैं. तो ये भी वैसा ही है, आप सोच सकते हैं कि मैं हीरो हूँ, मगर वो लड़की, उसकी अपनी राय है. तो उसकी बजाए देखिए कि खुद को बहतर कैसे बनाएं, कई तरह से, ना कि सिर्फ जैसे आप देखते हैं, क्योंकि आपके लुक्स को कुछ तेर बाद अंदेखा कर दिया जाएगा. आपको खुद को बहतर बनाना होगा. खुद को बहतर कैसे बनाएं? कम से कम आप खुद को एक अच्छा इंजिनियर बनाने की कोशिश कर रहे हैं, ये एक अच्छा विचार है. दूसरी चीज है, बस देखिए, बहतर मतलब क्या? वो एक चीज क्या है जो हमेशा लोगों को आकर्शित करती है? वो एक चीज क्या है चेहरा हमेशा सुन्दर चेहरा होता है, है की नहीं? आपकी नाक ऐसी हो सकती है, कोई फरक नहीं पड़ता. खुशी भरा चेहरा हमेशा एक सुन्दर चेहरा होता है. ये एक चीज कीजिए, शायद वो आपसे प्रेम करने लगे. बस उठिए और चमकिए. अगर आप उठकर चमकेंगे, तो हर कोई उसी दिशा में देखेगा है ना? गाना सीखे, एक गाना गाईए. अगर आप चाहें, हम आपको सिखा सकते हैं. सिर्फ एक गाना, जिससे वो भी प्रेम में पड़ जाए.